हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आप सभी को स्वागत है दोस्तों। आज इस वीडियो में बात करेंगे, आप लोग को भी अकाउंट हैक हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, सारी समस्या इस वीडियो से मिल जाएगा। लेकिन आप लोग गौर कीजिएगा कि किस तरह से हैक अकाउंट रिकवरी होता है, आखिर हैक होता कैसे है, आखिर हैक होता कैसे है, होने के बाद रिकवरी कैसे होता है, आज इसी की वीडियो में बात करेंगे। थोड़ा वीडियो लंबा होगा, थोड़ा टाइम है आपके पास तो थोड़ा गौर कीजिए, आप लोग को भी रिजॉल्व कर दिया जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे इसमें आखिर ये अकाउंट हैक कैसे होता है।
जानने से
पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पे फेसबुक ऐप से रिलेटेड काफी सारा अपडेट मिलता रहता है। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। मेरा नाम है रूपेश कुमार, आप देख रहे हैं rkhelps official में। तो सबसे पहले दोस्तों, जब आप लोगों का अकाउंट हैक हो जाता है तो कैसे रिकवरी करते हैं, पहले हैक होता कैसे है। मान लीजिए दोस्तों, किसी दोस्त या रिलेटिव में किसी फ्रेंड को आप देते हैं आईडी रिकवरी करवाने के लिए। जैसे मान लीजिए हमको देते हैं आईडी रिकवरी करवाने के लिए, आईडी पासवर्ड देते हैं, तो आप मान लीजिए कुछ बात कर लेते हैं कुछ देने के लिए, आप नहीं देते हो तो हैक कर लेता है। सब मोबाइल नंबर भी चेंज, जीमेल भी चेंज, पासवर्ड भी चेंज, सारा कुछ यहाँ पे चेंज कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे आज इस वीडियो में बात करेंगे no OTP, no password, only आपको यूजर नेम पता होना चाहिए। जो आपको फेसबुक आईडी का यूजर नेम है, उस यूजर नेम से आप अपना अकाउंट रिजॉल्व कर सकते हैं। लेकिन बिना ओटीपी के कैसे रिकवरी करेंगे, हैक अकाउंट कैसे होता है रिकवरी, आज की यह वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके लिए आप लोग वीडियो में बने रहिए, क्योंकि हैकिंग ट्रिक कोई बताता नहीं है दोस्तों, काफी ज्यादा मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, और हैक अकाउंट जल्दी रिकवरी नहीं होता। 100 में 30% रिजॉल्व होता है, 70% हम गारंटी नहीं लेते हैं। तो इस वीडियो में बात करेंगे वही जो आपको तरीका पता होगा, हमको जो तरीका पता है वही हम शेयर कर रहे हैं। तो किस तरह से रिकवरी करता है हम उसी वीडियो में बात करेंगे, आखिर किस तरह से रिकवरी होता है हैक अकाउंट। तो ओनली एक तरीका, सही तरीका से अप्लाई करेंगे तो आपका भी अकाउंट रिजॉल्व हो जाएगा। ये नहीं कि जो मन में आता है वो आप लोग कर देना, एक बार काम करता है, सही तरीका यूज करिएगा, आप लोग को भी रिजॉल्व होगा। यह तरीका कोई बताता नहीं है यूट्यूब पे, कोई आज तक नहीं बताया दोस्तों कि हैक अकाउंट रिकवरी कैसे होता है। व्यूज लेने के चक्कर में जो मन में आता है वीडियो बना देते हैं, कोई नहीं बताता दोस्तों। गौर कीजिए और किस तरह से हैक अकाउंट रिकवरी होता है, आप लोग भी वीडियो में बने रहिए। उसके लिए हम चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। तो फ्रेंड्स, हम मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हैं। आप लोग को भी अकाउंट हैक हो चुका है, फेसबुक लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, पासवर्ड तो चेंज किसी और ने कर दिया है, मोबाइल नंबर भी चेंज कर दिया है, जीमेल भी चेंज कर दिया है। तो ऐसे स्थिति में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो हैक अकाउंट रिकवरी करना बहुत आसान नहीं है। जो मैं तरीका बताऊंगा वही तरीका अप्लाई करिएगा, तब जाके आपका अकाउंट रिजॉल्व होगा। तो हैक अकाउंट रिकवरी करने के लिए यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन दिख जाएगा लॉगिंग इनटू अदर अकाउंट, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को आईडी पासवर्ड मिलता है, लेकिन आप लोग को आईडी और पासवर्ड मालूम नहीं होता है। तो ऐसे स्थिति में आप लोग अपना Facebook account recovery नहीं कर पाते हैं। तो रिकवरी कैसे करेंगे? उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा फॉरगेट पासवर्ड, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को ऑटोमेटिकली आईडी इस तरह के देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आप लोग को फ़ोन में सेव होगा, कोई मोबाइल नंबर जीमेल चेंज कर दिया है, तो जैसे ही फॉरगेट वाला पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप लोग को ऑटोमेटिकली यहाँ पे इस तरह के देखने के लिए मिल जाएगा। बट यहाँ पे आप लोग को तो कंटिन्यू नहीं करना है, क्योंकि आपका जीमेल यहाँ पे है नहीं। तो कैसे रिकवरी करेंगे बिना ओटीपी के? तो रिकवरी करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ट्राई अदर, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप लोग को जीमेल दिख रहा है, बट ये जीमेल आपका है नहीं। यहाँ पे गेट अ कोड फेसबुक नोटिफिकेशन, जो डिवाइस में लॉगिन होगा वहाँ पे एक कोड जाता है, उसे भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि लॉगिन है नहीं तो कहाँ से करेंगे। उसके बाद enter the password your login, मतलब पासवर्ड डाल के लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन पासवर्ड तो है नहीं, तो कैसे रिकवरी करेंगे। तो इस तरह के नहीं ओटीपी, नहीं पासवर्ड, नहीं कोड, ओनली यूजर नेम से आप रिकवरी कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे एक थर्ड पार्टी एप्लीकेशन दिख रहा होगा आप लोग को, no longer have access these, इस पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे यहाँ से आप लोग को काफी ज्यादा समस्या आ जाता है। यूज अदर डिवाइस, यहाँ पे अदर डिवाइस में यूज है आपका फेसबुक, मतलब आपका हैक हो गया ना, तो जो भी बंदा है मोबाइल नंबर जीमेल चेंज कर दिया है, तो कैसे रिजॉल्व करेंगे, तो काफ़ी ज़्यादा तो आप लोग परेशान होंगे। तो रिकवरी करने के लिए यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, बैक होना है। जैसे यहाँ से बैक होंगे दोस्तों, इस तरह के आने के बाद दोस्तों सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करेगा। यहाँ पे आपको सर्च करना है ब्राउजर। जैसे ही ब्राउजर सर्च करेंगे दोस्तों, ये ब्राउजर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि ये इसमें सर्वर काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। ये ब्राउजर से आप लोग करिएगा तो आप लोग को भी hundred ten percent account recovery हो जाएगा। तो हैक अकाउंट रिकवरी करने के लिए यहाँ पे डायरेक्ट ये वाली एप्लीकेशन ओपन करना है। जैसे ही ओपन करेंगे यहाँ पे आप लोग को इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे आप लोग को सर्च करना है M dot Facebook dot com.
जैसे इस तरह के सर्च करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को इस तरह से देखने के लिए मिल जाएगा। जो भी आईडी रिकवरी करना चाहते हैं, लॉगिंग इनटू अदर अकाउंट पे क्लिक करना है। लेकिन यहाँ पे आप लोग को तो आईडी पासवर्ड मालूम है नहीं, तो कैसे रिकवरी करेंगे, तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना नेम या यूजर नेम पहले वाला जो भी रहेगा वो आपको यहाँ पे सबमिट करना है। जैसे ही सबमिट करेंगे, यहाँ से आप लोग तो जीमेल मालूम, जीमेल तो आपका है नहीं, तो कोड कहाँ से आएगा, तो, तो ट्राई अदर पे क्लिक करेंगे दोस्तों। जैसे ही ट्राई अदर पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप लोग को ध्यान से देखिएगा, ईमेल यहाँ पे लॉगिन गूगल अकाउंट के द्वारा बताया जा रहा है, कोड आ लिंक ईमेल पे भी जा रहा है, नोटिफिकेशन पे भी जा रहा है, अदर डिवाइस में लॉगिन है, इंटर पासवर्ड से भी डाल सकते हैं। लेकिन ये सब आपको मालूम नहीं है तो कैसे रिकवरी करेंगे, आज इसी के बारे में बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, नो लॉन्गर हैव एक्सेस, इस पे आपको क्लिक करना है दोस्तों। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप लोग को सेम डिवाइस में इस तरह से ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को फर्स्ट में एक ऑप्शन दिख रहा होगा, I lost access my logging, यहाँ पे आप लोग लाइव देख सकते हैं, डिटेल में यहाँ पे बताया जा रहा है। उसके बाद दोस्तों फर्स्ट में एक ऑप्शन आ रहा होगा tell us how to reach, यहाँ पे विंडोज में बताया जा रहा है करने के लिए, तो विंडोज में तो आसान होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए set a new login email, यहाँ पे न्यू ईमेल डालने के लिए बोलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकंड में कंफर्म डेट इज यू, यहाँ पे कंफर्म करने के लिए बोल रहा है। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा ईमेल पे फाइनली गेट बैक, मतलब ईमेल पे नोटिस आएगा कि आपका अकाउंट रिकवरी हो गया। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे या स्टार्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे अपना न्यू जीमेल डालिएगा, जो आपका जीमेल रहेगा वो जीमेल यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो चलिए अपना जीमेल यहाँ पे डाल देते हैं। तो जीमेल डालने के बाद दोस्तों गेट कोड पे क्लिक करना है, बट यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ईमेल ऑलरेडी यूज है, डिफरेंट ईमेल यहाँ पे यूज करिएगा दोस्तों। तो चलिए डिफरेंट ईमेल यहाँ पे डाल देते हैं। दोस्तों ईमेल डाल दिया हूँ। जैसे ही ईमेल डालेंगे दोस्तों, यहाँ पे ऊपर की साइड में get back on the Facebook, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, मतलब न्यू ईमेल यहाँ पे डालने के लिए आ गया है। तो न्यू ईमेल डालेंगे, उसके बाद गेट कोड पे क्लिक करेंगे। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से जो भी ईमेल डालिएगा वो ईमेल पे आपको कोड रिसीव होगा। तो चलिए कोड ले लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कोड आ चुका है। तो कोड यहाँ पे ये हम कॉपी कर लेते हैं। तो जैसे ही कॉपी करेंगे दोस्तों, यहाँ से आपको जाकर पेस्ट करना है ओनली। तो चलिए हम कॉपी करके डायरेक्ट पेस्ट कर देते हैं।
तो यहाँ पे जैसे ओटीपी पेस्ट करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आप लोग को कंफर्म का एक ऑप्शन दिख जाएगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से एक ऑप्शन दिख रहा होगा अपलोड योर आईडी। अब यहाँ पे बात रहता है कि पहले हमारा नेम था और हैकर ने चेंज करके अपना नेम कर दिया है, तो यहाँ पे घर बनाना नहीं है। पहले जो आपका नेम है रुपेश कुमार, और पहले अब हैकर ने चेंज कर दिया आशीष कुमार के नाम से, तो ऐसी स्थिति में आप लोग परेशान हो रहे हो कि आशीष के नाम से डालें कि रुपेश के नाम से डालें। तो जो पहले आपका नेम था वही नाम से यहाँ पे डालिएगा, तब जाके आपका अकाउंट कंफर्म तुरंत हो जाएगा, क्योंकि फेसबुक वाले समझ जाएंगे कि अकाउंट तो पहले से था और अब यहाँ पे चेंज किया गया है नेम, तो जो पहले नाम था वही डालिएगा। तो चलिए अपना यहाँ पे आधार कार्ड अपलोड कर लेते हैं। तो अपलोड करने के लिए अपलोड आईडी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा नेशनल आईडी कार्ड, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे नेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। जैसे इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप लोग को अपना एक आधार कार्ड अपलोड कर लीजिएगा। तो चलिए आधार कार्ड अपलोड कर लेते हैं। यहाँ पे आधार या पैन कुछ भी डाल सकते हैं, तो हम यहाँ पे पैन कार्ड डालेंगे क्योंकि आधार कार्ड मिल नहीं रहा दोस्तों। तो चलिए आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं, पैन कार्ड सॉरी। तो यहाँ पे मैं पैन कार्ड सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद दोस्तों एक ऑप्शन मिल जाएगा सबमिट वाला आइकन, तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ से आप लोग को पैन कार्ड सबमिट कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों पाँच से छः मिनट में आपको रिकवरी लिंक प्राप्त होगा, जो भी ईमेल था उस पे, और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आपका हैक अकाउंट रिकवरी हो जाएगा। ये वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आशा करता हूँ फ्रेंड आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर मान लीजिए आप लोग को वीडियो नहीं समझ में आया तो शुरू से एंड तक देखिए, आप लोग भी आसानी से हैक अकाउंट रिकवरी कर सकते हैं। अगर आप लोग को Facebook account हैक हो गया है तो आप आसानी से यहाँ पे अपना न्यू जीमेल डाल के रिकवरी या रिजॉल्व कर सकते हैं। आपको तो यहाँ पे जीमेल मोबाइल नंबर चेंज हो जाता है, लेकिन थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से आप अपनी Facebook account को रिकवरी कर सकते हैं। हैक होने के बाद आपका अकाउंट हैक हो गया है तो रिकवरी जो मैं तरीका बताया हूँ वही तरीका अप्लाई करिए, आप लोग को भी अकाउंट रिकवरी होगा। जो मैं तरीका बताया हूँ वह तरीका, ये नहीं कि <clears throat> ये नहीं कि जो यूट्यूब पे तो ऐसे काफी ज्यादा वीडियो मिल जाएगी, ये वीडियो नहीं मिलेगा। जो मैं तरीका बताता हूँ वही तरीका अप्लाई करिएगा। ये तरीका सभी फोन में काम नहीं करता है, किसी का विंडोज में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में काम करेगा। ऐसे ये वीडियो जो बना रहा हूँ आपका मोबाइल में भी काम करेगा, लेकिन जो तरीका बताते हैं वही तरीका फॉलो करिएगा तब। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फेसबुक ऐप से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए।
तो फिलहाल दोस्तों आज मैं इतना कराने देता हूँ, तब तक के लिए थैंक यू। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।